मित्रों, ओम नमः शिवाय, जय माता दी। इस वीडियो में मैं उपस्थित हूं आपके सम्मुख वृषभ राशि और वृषभ लग्न यदि आपका है तो उसके लिए मासिक राशिफल लेकर के जो इस माह के अंत तक के लिए प्रभावी रहेगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी प्लेलिस्ट है, उनमें बहुत सारी वीडियो हैं जिससे देख करके आपके बहुत सारे ज्योतिष से संबंधित संशयों का नाश होगा। तो डिस्क्रिप्शन में जा कर के उनके लिंक हैं, उसे आप देख लेंगे। और ये बता दें, जो राशिफल होगा ये सामान्य धरातल पर है। व्यक्तिगत कुंडली में किसी ग्रह की दशा बहुत बुरी चल रही हो तो ये फल उसमें और बढ़ भी जाएगा। बहुत अच्छी दशा चल रही हो तो भी इस गोचर फल में जो है परिवर्तन आ जाएगा। इसीलिए अंतिम निर्णय आपको ग्रह की दशा अंतर्दशाओं को लेकर के भी चलना अनिवार्य है। तीस पैंतीस परसेंट इसी पे चलना है। तो जिसको वो सब नहीं समझ में आता है वो राशिफल से देख ले। और राशियाँ दो होती हैं, पिछले बार लोगों ने कर दिया कि हम लग्न से देखें या राशि से देखें, तो उसकी वीडियो तो है। संक्षेप में यहाँ ये जान लीजिए कि अष्टक वर्ग विधा में लग्न से भी देखा जाता है, चंद्रमा से भी देखते हैं और अन्य ग्रहों से भी देखते हैं। तो लग्न और चंद्रमा अष्टक वर्ग में दो तो आ ही गए, उनसे भी देखा जाता है। तो इसीलिए यहाँ उतना भी आपको नहीं है, ज्योतिषी नहीं है, तो क्या करिए कि लग्न राशि और चंद्र राशि दोनों से गोचर फल सुनिए, देखिए और दोनों का एवरेज निकाल लीजिए। यदि दोनों से अच्छा है तो बहुत अच्छा, एक से अच्छा एक से बुरा है तो सामान्य, दोनों से बुरा है तो बहुत बुरा। जैसे चंद्र राशि से अष्टम में जा रहा है, लग्न से द्वादश या लग्न से छठम कोई ग्रह जा रहा है और खास करके शुभ ग्रह, तो निश्चित तौर पे उसका फल बहुत बुरा हो गया। तो आइए देखते हैं कैसा रहने वाला है। वृषभ राशि वृषभ लग्न, भारत की भी कुंडली यही बनती है। यूँ तो वो मेदिनी ज्योतिष का विषय है कि किसी भी देश में भूकंप आना, महामारी आना, अकाल पड़ना, दुर्भिक्ष पड़ना, सूखा पड़ना, अच्छी बारिश होना, तो उस मेदिनी ज्योतिष है। और ये ज्योतिष हम लोग जातक ज्योतिष को लेकर के चलते हैं, तो इससे मात्र अनुमान लगाया जा सकता है। तो हमने देखा कि ये पिछले माह में वृषभ राशि वाले लोग भी काफ़ी परेशान थे, भारत में भी काफ़ी उथल पुथल मचा हुआ है। महामारी अचानक चौदह अप्रैल के बाद काफ़ी बढ़ गई। तो आपको बता दें कि चौदह अप्रैल को यहाँ से सूर्य यहाँ आए थे द्वादश में, और ये शुक्र और बुध भी द्वादश में ही थे, लग्न में राहु थे, और मंगल यहाँ से चौदह अप्रैल को ही दूसरे घर में आए। तो ग्रहों की ये जो पोजीशन बनी उसके परिणाम स्वरूप काफ़ी ख़राब परिस्थितियाँ रहीं और ये महामारी अपने विकरालतम पोजीशन में चली गई। ये रोग रिपु ऋण का जो भाव है, यहाँ से सूर्य भी था, शुक्र भी था, बुध भी था, तीनों का अनिष्ट फल यहाँ होता है। शुक्र का गोचर फल अच्छा होता है, पर लग्नेश यहाँ पे गया है, यानी भारत का पूरी दुनिया में इस समय मान भंग भी हुआ।
और यहाँ से रोग रिपु ऋण आदि काफ़ी बढ़ गए। मंगल की दृष्टि यहाँ से देखेंगे तो प्रजा भाव पे पड़ी है, तो प्रजा को कष्ट काफ़ी हुआ है। भाग्य शनि भाग्य एस हैं तो अपने भाव में भाग्य का साथ मिल रहा है, जिससे पूरी दुनिया से मदद भी मिल रही है। तो ये अपना हमारा तर्क है जातक ज्योतिष के आधार पर ही। यद्यपि ये मेदिनी ज्योतिष का विषय है वो अलग है, बारह मेहर बृहद संहिता आदि उसके लिए देखनी होगी, मेरी पहुंच उतनी नहीं। आइए और देखते हैं व्यक्तिगत ज्योतिष के लिए भी ये जो भी फल बताया गया वृषभ राशि वालों पे लागू हुआ होगा, वो निश्चित तौर पे परेशान हुए होंगे और हो सकता है कोरोना पीड़ित आदि भी हो गए हों। अब थोड़ी सी राहत हो जाएगी क्योंकि शुक्र और बुध यहाँ केंद्र में आ गए, तो यहाँ से आप देखेंगे कि बुध पंचमेश हैं, यहाँ आ गए तो केंद्र त्रिकोण राजयोग बन गया और शुक्र उदय भी हो गए। अभी अस्त चल रहे थे तो आज कल से ही उदय हो गए हैं, तो शुक्र के उदय होते ही मतलब वृष राशि वालों के लिए, तुला राशि वालों के लिए या इन लग्नों के लिए काफ़ी ये अच्छा योग बन गया। और अब जो है राहु भी यहाँ जो अनिष्ट फल कर रहे थे तो इन शुभ ग्रहों के प्रभाव में आकर के कुछ इन शुभ ग्रहों की शुभता कम हो गई, परंतु राहु की शुभता अशुभता कम हो जाएगी। तो इस प्रकार से बीमारियों में कमी आएगी, परेशानियों में कमी आएगी, खर्चों में कमी आएगा और भाग्य साथ भी देगा। और कहीं न कहीं से ये जो प्रजा को कष्ट हो रहा है तो यहाँ से ये त्रिकोण में बुध है तो प्रजा को कष्ट भी अब कम होना शुरू हो जाएगा। परंतु पूरी तरह से राहत अभी भी नहीं होगा क्योंकि सूर्य यहाँ से यहाँ आएंगे। कब ये आ जाएंगे? पंद्रह मई को। तो जब सूर्य लग्न में भी आएंगे तो जातक को बहुत क्रोध आ सकता है। तो अर्थात जो भी इस जा, जातक है इनको क्रोध बहुत आ सकता है, किसी से लड़ाई हो सकता है, झगड़ा हो सकता है, पित्त जनित रोग हो सकते हैं, अभी भी है, यहाँ आगे भी बढ़ सकते हैं, बुखार आदि भी रोग हो सकते हैं, गुस्सा बहुत अधिक आ सकता है, व्यर्थ की यात्राएं हो सकती हैं, दाम्पत्य जीवन में भी कला आ सकती है। और यहाँ पे ग्रहण भी लगेगा तो आपके लग्न पे लगेगा तो मान सम्मान आदि की विशेष हानि भी हो सकती है। यहाँ सूर्य जब यहाँ आएंगे और ग्रहण योग में फंसेंगे तो। दूसरा, यदि माता जी वृद्ध हैं तो इनका जा सकती हैं ये। दूसरी स्थिति ये होगी कि भूमि भवन वाहन का भी कुछ न कुछ नुकसान हो सकता है क्योंकि सूर्य यहाँ ग्रहण योग में फंसेंगे। और ये स्थिति आएगी कि पुत्र आदि की प्राप्ति के लिए यदि आप प्रयास कर रहे हैं तो ये समय अनुकूल अभी नहीं है। पुत्र को भी कष्ट हो सकता है, इस गुरु से भी पुत्र को कष्ट हो सकता है और साथ में मंगल से भी कष्ट हो सकता है। तो रोग आदि जो थे वो कम होंगे क्योंकि ये शनि की यहाँ पे दृष्टि हो जाएगी इस कारण भी, और शुक्र उदत उदित हो चुके हैं और यहाँ से अष्टम है तो रोग आदि का जो है अब प्रभाव कम होगा। पिता के स्वास्थ्य में जो है सुधार होगा। सुधार क्या मतलब कुछ न कुछ परेशानी रहेगी, मंगल की दृष्टियाँ बनी रहेंगी इस कारण भी। आमदनी के क्षेत्र में देखें तो कैसा रहेगा, तो आमदनी के बहुत अच्छे अवसर अभी भी नहीं बने हैं। गुरु यहाँ पाप प्रभाव में रहेंगे, केंद्र में है तो भी ये स्थिति बनेगी। प्रतियोगी परीक्षा आदि तो सब तो कैंसिल हो चुकी है, फिर भी आपके अंदर क्षमता होगी। इधर पढ़ाई याद कीजिए, यह दिख रहा है कि रोग रिपु ऋण होंगे, बढ़ेंगे, उनसे आपका समन हो जाएगा। शनि की भी दृष्टि है, गुरु की दृष्टि जो यहाँ पे पड़ रही है, तो इस कारण संघर्ष की क्षमता अधिक होगी और जीवित होकर के मतलब संघर्ष करके आप आगे बढ़ पाएंगे। धन के मामले में धन हानि का योग अभी भी बना रहेगा और माह के पच्चीस छब्बीस तारीख के बाद जब बुध यहाँ आ जाएंगे तब धन प्राप्ति होगी। शुक्र भी धन देने की स्थिति में है और बुध भी तब धन देने की स्थिति में आएंगे। अभी यह भी धन नाश करेंगे, बुध भी धन यहाँ नाश करेंगे, अपने से बारहवें होने के कारण भी राहु केतु के अक्ष में भी है और सूर्य भी है ही है, तो इसलिए अभी भी आपको सावधान रहना। उपाय क्या क्या करेंगे, अधिकतर तो नेगेटिव स्थितियां दिख रही हैं, धन कुछ कुछ आएगा लेकिन जितना आएगा उससे अधिक खर्च होता जाएगा। उपाय क्या करना है, तो यदि आपकी कुंडली में सूर्य, बुध और शनि अच्छी पोजीशन में हैं तब तो इनके रत्नों का धारण कर सकते हैं। शुक्र का उपल या हीरा या जरकन आदि, बुध के लिए पन्ना, मरगज, पेरीडाट आदि है और शनि के लिए लाजवर्त है, नीलम है, जमुनिया है। तीन रत्नों की की प्लेलिस्ट है, वीडियो में जाके देख सकते हैं और नहीं समझ में आएगा तो ये बाई बर्थ कुंडली में ये ग्रह अच्छे होंगे तभी, नहीं तो नहीं। और तीनों के मंत्र उपाय क्या करेंगे तो विष्णु भगवान की आरती करेंगे, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करेंगे तो विशेष लाभ प्राप्त होगा। दुर्गा जी की आराधना करेंगे इस लग्न के जातक तो भी विशेष लाभ प्राप्त होगा। और साढ़े साती आदि तो कुछ भी नहीं है आपके लिए, इसलिए ठीक है। धर्म आदि में थोड़ा बहुत मन तो लगेगा ही, और तो ये सब करके नियंत्रित रखिए अपने आप को, फिर अच्छे समय भी आने वाले हैं माह के अंत में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।